अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल।
तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। मेरी दुआ है आप हमेशा हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, हमें अपना प्यार दिखाते रहें। मेरा नाम है Sabirsultani.
जी मेरा नाम है बाबर सुल्तानी।
और मेरा नाम है सादिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। हाजिर एक नई और एक्साइटिंग वीडियो के साथ। वीडियो है जी the Incredible Rescue of 41 Trapped un Uttarkashi Tunnel Workers और बहुत ही जबरदस्त है, सबको रेस्क्यू कर लिया गया है। आइए देखते हैं मेजर साहब की ये वीडियो, फिर उस पर करते हैं अपना रिएक्ट। हमारे रिव्यूज जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब भी करिए, बेल आइकन भी प्रेस कर दें। चलिए फिर शुरू करते हैं।
नमस्कार, चाणक्य डायलॉग्स देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ प्रेम कश्यप। हमारे साथ बातचीत करने के लिए मेजर गौरव आर्या हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका चाणक्य डायलॉग्स पर।
Thank you very much Prem, और आपका हमारी कंपनी में, हमारी टीम में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये प्रेम हैं और प्रेम आपको, अ, दिखेंगे और ज़्यादा दिखेंगे आपको चाणक्य डायलॉग्स में दिखेंगे, आपको ये मेजरली राइट में दिखेंगे, हमारे और जो और चैनल्स हैं उसमें भी ये दिखेंगे। तो प्रेम, एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आपका।
It's really honour to be the part of your team sir.
No, no, the the privilege is ours and a very warm welcome to you. बहुत अच्छा लगा कि आपने हमें ज्वाइन करा।
तो चर्चा की शुरुआत करते हैं सर।
जी बिल्कुल।
अभी तो सबसे पहले उत्तराखंड वाला मुद्दा हॉट टॉपिक बना हुआ था पूरे देश में। इकतालीस श्रमिक हमारे फंसे हुए थे, कई आ, सरकारें लगी रही, कई टेक्नोलॉजी वाली कंपनियां लगी रही, लेकिन जहां पर टेक्नोलॉजी विफल हुई वहां पर हमने देखा कि लोग काम आए, इंसान काम आए।
जी।
कैसे देख रहे हैं इस पूरे प्रकरण को आप?
देखिए, ऐसा होता है ना प्रेम, ये फौज में भी हमें यही बताते हैं कि the weapon is important but the man behind the weapon is more important than the weapon. यानी कि हथियार आवश्यक होता है, लेकिन जो हथियार चला रहा है वो हथियार से ज़्यादा आवश्यक होता है। तो यहाँ पे अमेरिका से ड्रिल मशीन आई, बोला फिर थाईलैंड से जो माइनर्स हैं जिन्होंने माइन में रेस्क्यू करा था उन लोगों को बुलाओ, सबको बुलाओ, यहाँ बुलाओ, इसको पकड़ो, ये पकड़ो। लेकिन एंड में क्या हुआ, जो रैट माइनर्स हैं, रैट माइनर्स कामयाब हुए। रैट माइनर्स क्या होते हैं, आज वो ग्रीन ट्रिब्यूनल ने तो बोल दिया कि इलीगल है, लेकिन कहीं-कहीं ऐसा होता है जहाँ पे बड़े सॉफ्ट होता है कोल, हार्ड कोल नहीं होता, जहाँ पे इतनी जगह नहीं होती, वहाँ पे छोटी सी एक सुरंग बना के जो पतले दुबले किस्म के लोग होते हैं उनको वहाँ पे डाला जाता है कि आप वहाँ से कोयला खोद के बाहर निकालिए। तो एक पैरेलल चैनल बनाते हैं, वहाँ से कोयला पीछे भेजते हैं। इस पूरे, अ, प्रक्रिया को रैट माइनिंग बोलते हैं, जो कि डेंजरस होती है, काफ़ी ख़तरनाक होती है। तो वो जो ड्रिल मशीन थी ना वहाँ पे, वो टूट गई, और इसलिए टूट गई, सामने कंक्रीट था, वहाँ पे, वहाँ पे मेटल के यानी कि स्टील और आयरन के बार्स थे, तो उसमें लग के ड्रिल मशीन टूट गई। अंत में क्या हुआ, मुझे लगता है कि कोर ऑफ इंजीनियर्स ने बहुत अच्छा काम करा, जो रैट माइनर्स थे उन्होंने बहुत अच्छा काम करा। और वहाँ पे हम देख सकते थे कि, अ, लेफ्टिनेंट जनरल सैयद अता हसनैन साहब वो रेगुलर ब्रीफिंग दे रहे हैं, क्योंकि लोग जानना चाह रहे थे कि भाई क्या मामला है वहाँ पे, क्योंकि साइट पे तो कोई भी कुछ बोल देगा, लेकिन असली ब्रीफिंग जनरल हसनैन ने दी।
you know for the country, on behalf of the country. उन्होंने रोज़ रोज़ वो टेलीविजन पे आके ब्रीफिंग देते थे लोगों को।
एनडीआरएफ का भी रोल बहुत महत्वपूर्ण रहा वहाँ।
वो तो है ही, वो तो है ही मेंबर एनडीआरएफ के ना। So he he is part of that organisation ना, he is he is he is at the top of that organisation, he is the he is at the member level. So इसीलिए वो सबको बता रहे थे। फिर जनरल वी के सिंह ने इसको मॉनिटर करा, धामी साहब हैं chief minister, he was there. तो सब लोगों ने मिलजुल के इकतालीस बंदों, एक तो बहुत बहुत शुभकामनाएं सबको, उनके परिवार को यार, कि मैं समझ सकता हूँ ना कि कैसे उनके दिल बिल्कुल जिसको कहते हैं ना बैठ गए होंगे कि हमारे घर का बच्चा यार अंदर फंसा हुआ है, किस हाल में होगा। लेकिन जब आ, मेरी मेरी बात भी हुई थी जनरल हसनैन सर से, मैंने बोला था कि सर थोड़े से चिंतित हैं, तो उन्होंने बोला गौरव टाइम लगेगा थोड़ा सा, लेकिन हम निकाल लेंगे उनको।
दिवाली का भी त्यौहार वो लोग अपने परिवार के साथ नहीं मना पाए थे, तो कल ऐसा लगा मानो कि दिवाली ही मन रही है।
हाँ हाँ, तो ज, जब परिवार वाले साथ हैं तब दिवाली। दिवाली कोई देखिए, दिवाली इमोशन है ना, दिवाली थोड़ा ना कि इस तारीख को दिवाली होगी ऐसे दिवाली होगी। जब चार लोग मिल जाएं, चार दोस्त मिल जाएं, उस दिन दिवाली है, उनकी दिवाली कल हो गई। तो बड़ा अच्छा लगा। मैं इनफैक्ट मुझे तब पता लगा, मुझे पता नहीं था, मैं प्रीमियर पे बैठा था, वो मूवी है ना सैम बहादुर, तो सैम बहादुर मूवी आई थी तो मैं उसके प्रीमियर पे बैठा था, इंडियन आर्मी हैड ऑर्गेनाइज्ड चाणक्य में, तो मैं गया था, तो हमें इन्विटेशन था वो सैम बहादुर का, तो मैं देखने फिल्म गया, बड़ी ज़बरदस्त मूवी है। तो जब मैं उसके लिए गया तब बीच में मुझे वहाँ पे एक बुजुर्ग जनरल साहब बैठे थे, सीनियर वेटरन, तो कह रहे थे Gaurav many many congratulations. I said sir what happened? कह रहे हैं यार वो अपने बच्चे थे ना इकतालीस, सब बाहर निकल के बिल्कुल एकदम फिट है। तो I said यार, फिर मैंने झट से अपना फ़ोन निकाला, मैंने नीचे से देखा, मैंने देखा कि हाँ यार ये तो निकल गया। मैंने ऐप पे देखा इमीडिएटली, पता लगा कि सारे के सारे रेस्क्यू हो गए, तो बहुत अच्छा लगा।
अच्छा, इससे रिलेटेड एक और सवाल है कि जैसे कहा जाता है कि पहाड़ों में चौड़ी सड़क बनाना जो है पर्यावरण को नुकसान करती है, पहाड़ों में नहीं बननी चाहिए अमूमन, लेकिन अब तो देख रहे हैं कि जो ग्रोथ के लिए, टूरिज्म के लिए ये ज़रूरी भी है, तो आप इन इस टर्म को पूरी कैसे देख रहे हैं?
हाँ जी, देखिए प्रेम, मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये ना देखिए बात तो गलत नहीं कह रहे कि Himalayas are a young mountain और <clears throat> आप जितना खोदेंगे जितना करेंगे उतना वो पहाड़ कलेप्स होगा। तो ये जो लोग बोलते हैं, जो एनवायरमेंटलिस्ट हैं या कोई जो प्रकृति को देखते हैं बड़े नज़दीकी से, तो वो गलत नहीं बोल रहे, उनकी उनकी बात ठीक है। लेकिन मुझे लगता है यार कहीं ना कहीं ना हमें बैलेंस बनाना पड़ेगा, हमें बैलेंस बनाना पड़ेगा। अब मैं आपको थोड़ा सा विस्तार में जवाब देना चाहूँगा, बैलेंस किस प्रकार का बनाना चाहिए। देखिए दिल्ली में चौड़ी सड़कें हैं, दिल्ली में नौकरियां हैं। मैं उत्तराखंड की बात इसलिए करूंगा क्योंकि ये पूरा जो मामला हुआ था उत्तराखंड में हुआ था, उत्तरकाशी उत्तरकाशी में हुआ था, उत्तराखंड में।
उत्तराखंड में था जी।
तो यार दिल्ली में स्कूल हैं, दिल्ली में फैक्ट्री है, दिल्ली में कंपनियां हैं, दिल्ली में सरकार चलती है, सब कुछ है। तो यहाँ पे खाने पीने का, स्वास्थ्य की व्यवस्थाएं हैं, उसका किसी की परेशानी नहीं है दिल्ली में, नहीं। तो दिल्ली में बैठकर पर्यावरण की फिक्र करना बहुत आसान है यार। और खुद जो दिल्ली में बैठ के हिमालय की फिक्र कर रहे हैं उनसे कोई ये पूछ ले कि तुमने दिल्ली का क्या करा, तुमने तो रेड़ मार दी दिल्ली की। ठीक है, यहाँ पे क्रिकेट टीम कहती है कि साहब हम दिल्ली में नहीं खेल पाएंगे क्योंकि सांस नहीं ले पा रहे हैं यहाँ पे। तो किसने कराई है? हम लोग तो गाड़ियां चलाते हैं, हमारे घरों में तो एसी चलते हैं दो दो ढाई ढाई टन के, राइट। पर्यावरण हमने जो देखिए, जो पंजाब का किसान है हम उसको दोष देते हैं कि इसने पराली जलाई है, ठीक है उसने जलाई है, कितना जला लेगा पराली? हफ्ता, दो हफ्ता, तीन हफ्ता, पराली पूरे साल तो नहीं जलती। मैं ये नहीं कह रहा कि उनका दोष नहीं है, लेकिन उनका हफ्ता दो हफ्ता, साल में बावन हफ्तों में से उन्होंने दो हफ्ते पराली जला ली। हमने सीधा बोला कि जो पंजाब का किसान है ना उसकी गलती है, चलो उसकी गलती है, बाकी पचास हफ्ते तुम क्या कर रहे हो, मैं क्या कर रहा हूं, बाकी दुनिया भर क्या कर रही है दिल्ली में, पोल्यूशन तो हम लोग फैला रहे। तो हम चाहते हैं कि जो पहाड़ है, पहाड़ बिल्कुल साफ रहे, स्वच्छ रहे और गरीब रहे।
अच्छा, ये गरीब वाला टर्म, इसको भी एलेबोरेट करना।
हाँ, मैं बताता हूं आपको। अगर आप उत्तराखंड को देखेंगे, पूरी की पूरी मनी ऑर्डर इकोनॉमी है। उत्तराखंड के हर एक घर में फौजी है, वो नीचे आके या कहीं और जाके वहां पे टॉप जो वो है, सबसे ज़्यादा इज्जत वाला काम जो उत्तराखंड में माना जाता है कि वो फौज में भर्ती हो गया, वो सबसे बड़ी चीज़, उससे बड़ी कोई चीज़ नहीं है। आप कुछ बन जाएं, आप नासा के साइंटिस्ट बन जाएं, उत्तराखंड में जब ऑलिव ग्रीन वर्दी पहन के आप गांव में आएंगे तब आपकी इज्जत होगी। ये उत्तराखंड का कल्चर है, आज का नहीं, कई सौ साल का कल्चर है वहाँ पे। पहली बात, उत्तराखंड में, और मैं उत्तराखंड का नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि मेरा ताल्लुक कुमाऊं रेजिमेंट से है और ये जो पूरा मैटर हुआ है ये उत्तरकाशी में हुआ है, जो कि उत्तराखंड में, गढ़वाल में। यार ऐसा है कि आपको गांव के गांव वहां पे दिखेंगे जहां पे सिर्फ महिलाएं हैं और बुजुर्ग हैं, वहां पे जवान लोग हैं नहीं क्योंकि सारे के सारे छोड़कर आ गए। क्या पहाड़ के क्षेत्र के लोगों का कोई अधिकार नहीं है कि उनके यहाँ तरक्की हो, उनके यहाँ स्कूल बने, अस्पताल बने, राइट, उनके यहाँ फैक्ट्री लगे, उनके यहाँ नौकरी मिले? अगर कोई उत्तरकाशी का रहने वाला है, क्या उसका ये अधिकार नहीं है कि उसका बच्चा उसी के साथ रहे, या उस बच्चे के बच्चे को है कि मेरा माँ बाप, क्यों माँ बाप को साल में एक दिन दिवाली की छुट्टी में देखेगा वो, या नए साल की छुट्टी में देखेगा? पूरे ग्यारह महीने अपने बाप को नहीं देखेगा, अपनी माँ को नहीं देखेगा? ये आपको सोचना पड़ेगा। तो मैं ये नहीं कह रहा कि बेधड़ल्ले से तरक्की हो वहां पे, और मैं ये भी नहीं कह रहा कि आप काट दें, पहाड़ काट दें, बर्बाद, नहीं, बिल्कुल नहीं। But we have to find a middle path. ये जो एनवायरनमेंट के एक्सट्रीमिस्ट्स होते हैं ना, ये जो एक्सट्रीम पोजीशन ले लेते हैं, नहीं ये नहीं होना चाहिए, इन्होंने बंबई का बेड़ा गर्क कर दिया, इन्होंने दिल्ली का बेड़ा गर्क कर दिया, इन्होंने बैंगलोर का बेड़ा गर्क कर दिया।
हम्म।
चन आप कोई बड़ा शहर नहीं है जिसका इन लोगों ने, और ये वहीं से बैठ के डायलॉग मारते हैं।
ये वहीं से बैठ के डायलॉग मारते हैं। क्या जो पहाड़ी क्षेत्र में रह रहा है क्या उसका अधिकार नहीं? और तरक्की कैसे होगी? बिना सड़क के तरक्की नहीं हो सकती है।
नहीं हो सकती।
मैं आपको एक छोटा सा केस बताता हूं। मैं एक टीवी सीरीज करता था पहले, पेट्रियट, तो हम लोग चले गए उधर शूट करने के लिए, ये अपने बस्तर, ठीक है, बिल्कुल वहां पे मोबाइल फ़ोन कनेक्टिविटी नहीं, बिल्कुल बीड़ इलाका, अजीब सा, बिल्कुल आप समझ लो कि वहां पे जंगल ही जंगल, जंगल ही जंगल। आप जंगल में जा रहे हो, आधे घंटे आपको, आधे घंटे गाड़ी चल रही है, कोई एक इंसान आपको दिख गया तो आपकी अच्छी किस्मत है, वरना इंसान नहीं। वहां पे घने जंगल बस चलते चले जा रहे हो, बीच में एक रोड है, बाकी रोड ही नहीं है कहीं पे। आपको पता है सीआरपीएफ ने, जो सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स है अपनी सीआरपीएफ, वो एक रोड बनाने के लिए ठेकेदारों ने हाथ खड़े कर दिए। मैं आपको एग्जाम्पल क्यों दे रहा हूं मैं बताता हूं, वापस उत्तरकाशी ले जाऊंगा, वापस उत्तराखंड ले जाऊंगा आपको। लोगों ने हाथ खड़े कर दिए, कह रहा साहब जो ठेकेदार होता है नक्सल उसको धमकी देते हैं, नक्सल उसको मार डालते हैं, कोई ठेका लेने को तैयार नहीं है सड़क बनाने के लिए। क्यों नक्सलवादी क्यों मना कर रहे हैं कि सड़क सड़क बनेगी तो स्कूल बनेगा, तो अस्पताल बनेगा, तो कॉलेज बनेगा, तो दुकानें आएंगी, तो तरक्की आएगी, तो मोबाइल फोन के टावर आएंगे, तो बस स्टॉप बनेगा, तो वहां पे ट्रेन आएगी, तो वहां पे सब कुछ होगा।
इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप होगा।
सड़क नहीं आएगी तो कुछ भी नहीं आएगा। सरकारी स्कीम सड़क को लेकर चलती है। उज्ज्वला योजना है आपकी, ठीक है, सरकार शौचा शौचालय बना रही है। हर चीज के लिए आपको सड़क चाहिए। जहां सड़क जाएगी सड़क अपने साथ तरक्की लेकर जाती है, है ना। सीआरपीएफ ने सौ से ज्यादा जवान सीआरपीएफ के वीरगति को प्राप्त हो गए सड़क बनाते बनाते। आपको पता है सीआरपीएफ ने बोला कि अगर कोई और ठेका नहीं लेता सीआरपीएफ ठेका लेगी। सीआरपीएफ ने सड़क बनाई, अपना खून बहा के वो सड़क बनाई। आज की तारीख में जो उस पूरे एरिया में रेड कॉरिडोर में जो नक्सलवादी बिल्कुल जो दुबके दुबके घूमते हैं ना आज की तारीख में, उसमें मैं ये नहीं कह रहा कि और किसी का हाथ नहीं है, उसमें छत्तीसगढ़ पुलिस भी है, उसमें तेलंगाना पुलिस भी है, उसमें वेस्ट बंगाल पुलिस भी है, सोनभद्र के पास यूपी पुलिस का भी बड़ा काम रहा है। लेकिन जो मुझे लगता है कि सबसे बड़ा जो किरदार रहा है इसमें सीआरपीएफ का रहा है। सीआरपीएफ ने ऐसे ऐसे काम करे हैं, कभी आप और मैं बैठेंगे मैं आपको कहानियां सुनाऊंगा सीआरपीएफ की, जबरदस्त काम करा उसने, मतलब कि आपको भारतीय होने पर गर्व हो जाएगा। पर मैं ये कहानी क्यों सुना रहा हूं सीआरपीएफ की? मैं इसलिए सुना रहा हूं क्योंकि सीआरपीएफ वालों को पता है सड़क की अहमियत क्या होती है, क्योंकि उन्होंने खून अपना बहाकर वहां पर सड़क बनाई और आज की तारीख में वहां पर तरक्की हो रही है। सीआरपीएफ कह देती हमारा काम थोड़ा ना सड़क बनाना, बाढ़ में जाओ,
हम्म।
हमारा काम नहीं है भाई सड़क बनाना।
ऑब्वियसली। हम्म।
उन्होंने बोला नहीं यार देश के हित में हम सड़क भी बना देंगे, चलो कोई दिक्कत नहीं है। उन्होंने बना दी सड़क। अब मैं वापस आपको ले जाता हूं उत्तराखंड। जब पहाड़ों में सड़क जाएगी तब पहाड़ों में तरक्की होगी। वो गांव जो है ना पहाड़ के, वो फिर आबाद होंगे। फिर वो जो लड़का है ना, वो ये नहीं कहेगा कि मुझे दिल्ली के किसी होटल में नौकरी करनी है क्योंकि मेरे यहां रोजगार नहीं है। पहली बात है। दूसरी चीज, चाइना ने ये सब बॉर्डर स्टेट्स हैं जहां की ये लोग एनवायरनमेंट वाले बोलते हैं, ज़्यादातर इसमें बॉर्डर स्टेट्स हैं। हिमाचल बॉर्डर स्टेट है, लद्दाख आपका बॉर्डर स्टेट है, अरुणाचल आपका बॉर्डर स्टेट है, सिक्किम आपका बॉर्डर स्टेट है, ठीक है, उत्तराखंड आपका बॉर्डर स्टेट है, ये सब बॉर्डर स्टेट्स है ना। और यहीं पे तो वो साढ़े तीन हजार किलोमीटर की लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जाती है। चाइना ने अपना बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर जबरदस्त कर लिया, मजबूत कर लिया, ठीक है, चाइना कोई फर्क नहीं पड़ता, वो कर रहे हैं। हमारी मजबूरी है यार, हमारी क्या मजबूरी है कि अगर आप नहीं करोगे वो, आपकी फौजें सही टाइम पे बॉर्डर पे बॉर्डर पे ऑलरेडी फौजें हैं, लेकिन जब लड़ाई छिड़ती है तो आपको फिर जिसको कहते हैं हजारों टन सामान रोज मूव करता है, और वो हवाई जहाज से मूव इतना नहीं कर सकता। हवाई जहाज में बड़ी लोड कैपेसिटी जो है ना उसकी एयरक्राफ्ट की, कितना भी, मैं कह रहा हूं कितना भी बड़ा एयरक्राफ्ट हो, कितना दुनिया का सबसे बड़ा, उसकी लिमिटेड होती है। सामान तो सड़क से जाता है, ट्रेन से जाता है। अब ट्रेन तो पहाड़ों में चल नहीं पाती सक्सेसफुली इतनी, ठीक है ना। कश्मीर पहुंच गई क्योंकि वो घाटी है, ये तो घाटी नहीं है। उत्तराखंड के तो पहाड़ भी पहाड़ भी ऐसे खड़े खड़े हैं, वो गढ़वाल के, वो खतरनाक ही पहाड़ है वहाँ के। तो तो भाई वहाँ पे जब आपके सरहद पार चाइना ने बना ली है सड़क, और चाइना ने अपने बंकर बना लिए, चाइना ने अपने बॉर्डर, आप नहीं बनाओगे क्या? आज की तारीख में आप ये कह रहे हैं कि उत्तरकाशी में टनल कोलैप्स हो गया, बुरा लगा, मुझे भी बुरा लगा, हमारे भी भाई हों, ऐसी बात नहीं है। कल उसी उत्तरकाशी में आप चाहते हैं कि चाइनीज आर्मी पहुंच जाए वहां पे? नहीं चाहते ना आप कि चाइनीज आर्मी पहुंच जाए। तो आपने हर समय बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर को इग्नोर करा। आपसे मेरा मतलब सरकार से, हर समय पिचहत्तर साल से इग्नोर्ड है। अब जाके काम हो रहा है तो लोगों को खुजली हो रही है। देखो आपको मिडिल पाथ निकालना पड़ेगा यार, ऐसे नहीं तो वैसे आपको मिडिल पाथ निकालना पड़ेगा, बीच का रास्ता आपको निकालना पड़ेगा जहां पे एनवायरनमेंट भी ठीक ठाक रहे और बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर भी बने, क्योंकि दिस इज अ मस्ट. आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते। और जो लोग ज्यादा गाना गाते हैं ना एनवायरनमेंट का, ठीक है, उनके सौ मीटर दूर अस्पताल है, दो सौ मीटर दूर शॉपिंग मॉल है, बच्चे का स्कूल बगल में है, सारी सुख जिसको कहते हैं ना कि सुख सुविधाएं उनकी आसपास हैं, ठीक है। और पूरे पर्यावरण का जो जिम्मा है वो उत्तराखंड के गांव के एक सिंपल से गांव वाले ने अपने सर में पूरा उसने जिम्मा ले रखा है कि भारत का पर्यावरण ठीक हो तो मैं गरीबी रहूंगा, मैं ऊपर ही रहूंगा, मैं लाचारी रहूंगा, मेरे पास बिजली नहीं होगी, मेरे पास पानी नहीं होगा, मेरे बच्चे के लिए स्कूल नहीं है, मेरे पास कुछ नहीं है, ठीक है, लेकिन पर्यावरण बहुत अच्छा, हवा लो तो मजा आ जाता है यहाँ पे। यार ये कैसा न्याय है? तुम गाड़ी चलाना बंद करो दिल्ली में, तुम्हें पर्यावरण की इतनी इतनी चिंता है तो। मैं ये नहीं कह रहा, I am not being extremist, I am just saying कि you have to find a middle path.
अच्छा, ये मैं एक बीच में सवाल करूंगा इसमें कि आपके अकॉर्डिंग जो मैंने सुना, आपने भी बताया, तो इससे ऐसा लग रहा है कि मतलब लोगों को हाशिए पर रखने की कोशिश की जा रही है जो पहाड़ पर के लोग हैं। तो क्या है मतलब ये बात सही है क्या कि उनको कहा जाता है कि मेन स्ट्रीम से दूर ही रहे, कनेक्टिविटी आएगी तो वो कनेक्टेड होंगे ज़्यादा?
नहीं, ये शुरू में था, नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी थी भारत की कई सालों तक कि यार ऊपर के जो भी चाइना के इलाके के हैं, चाहे वो नॉर्थ ईस्ट है, चाहे नॉर्थ है, चाहे उत्तराखंड है, चाहे और बाकी स्टेट्स हैं, तो वहाँ पे जानबूझ के सड़कें खराब रखो, जानबूझ के सड़कें आप खराब रखो कि अगर चाइना कभी भारत के अंदर घुसे तो उसको दिक्कत हो, इतनी आसानी से वो आगे ना बढ़ पाए, चाइनीज फौज जो पीएलए है वो एडवांस ना कर पाए, इंफ्रास्ट्रक्चर इतना खराब करके रखो कि चाइनीज फौज को दिक्कत आए। और ये बहुत बेवकूफ़ी की पॉलिसी थी, क्योंकि आप अपने खुद के लोगों को परेशान कर रहे हैं। आप ये कह देंगे दिल्ली के साथ, क्योंकि चाइनीज फौज तो दिल्ली भी पहुंच सकती है, पहुंचो कहीं भी सकती है, खोद दो दिल्ली की रोड है, खोद दो, ये डीएनडी बनाया तोड़ दो डीएनडी को, यमुना जी, ईस्ट दिल्ली और उत्तर प्रदेश अलग और दिल्ली अलग, क्यों जोड़ रहा ओखला से आपने? नोएडा क्या है? Noida is new Okhla, new Okhla industrial development, यही तो है ओखला, नोएडा का फुल फॉर्म। तो भैया फिर छोड़ दो, फिर इसको भी छोड़ दो, ऐसा नहीं करेंगे।
अच्छा, हमारी कॉफ़ी भी ठंडी हो रही है सर, कॉफ़ी है ना।
हाँ, कॉफ़ी भी हमारी ठंडी हो रही है, कॉफ़ी पी लीजिए बिल्कुल।
और आपसे बात हो रही है तो पाकिस्तान का जिक्र ना हो ऐसा हो भी नहीं सकता है।
हम्म,
तो अब चलते हैं हम लोग थोड़ा पाकिस्तान की तरफ।
हाँ जी, हाँ जी,
तो पाकिस्तान में सितंबर में कहा गया कि पाकिस्तान का जो रुपया है बहुत मतलब तेज़ी से ग्रो करने वाला है भाई, सबसे ज़्यादा प्रभाव, हाँ सबसे ज़्यादा प्रभावी बताया गया।
टॉप परफॉर्मिंग। हाँ
लेकिन नवंबर में आते आते धराशायी हो गया, ज़मीन पर आ गया।
प्रेम, मैं आपको बताता हूं चक्कर क्या है ना पाकिस्तान का। पाकिस्तान के इकोनॉमी के पैर नहीं है, उसका कोई लॉजिक नहीं है। पाकिस्तानी फालतू में खुशी मना लेते हैं कि अयूब खान के समय बहुत तगड़ी इकोनॉमी थी हमारी, मुशर्रफ के टाइम पे बहुत तगड़ी इकोनॉमी थी हमारी। अब इनसे पूछो क्यों, तो क्यों का जवाब किसी तुर्रम खान पाकिस्तानी के पास नहीं है। आप कोई गाड़ियां बनाते थे, आप कोई हवाई जहाज बनाते थे, कोई सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग करते थे, आप अब वो पैसा आ कहां से रहा था? बस मुशर्रफ के टाइम पे अच्छी इकोनॉमी थी, इस अच्छी तो थी, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन वो मांगे तांगे का पैसा था, क्योंकि वॉर ऑन टेरर चल रहा था। अमेरिका के कंटेनर भर के डॉलर आते थे पाकिस्तान में, पाकिस्तान की इकोनॉमी ठीक हो गई। तो एक तो ये बात है। दूसरी चीज हमें समझनी पड़ेगी कि पाकिस्तान की इकोनॉमी, जिसको जब बोला था ना कि सितंबर में कि वर्ल्ड की टॉप परफॉर्मिंग इकोनॉमी, वो क्यों बोला था? क्योंकि वो गड्ढे में गिरी हुई थी। तो जैसी थोड़ा सा उठी तो उसका परसेंटेज राइज जो था वो दुनिया में सबसे अच्छा था। लोग पागल हो गए, पाकिस्तान के टीवी एंकर वो नाचने लगे स्टूडियो में कि साहब अब तो हम इंडिया को सबक सिखा देंगे और दुनिया को सबक सिखा देंगे और हमें छोटा दिखाते थे। अब छोटा दिखाते नहीं है, छोटे हैं वो, कोई उनको छोटा नहीं दिखाता, उनका बेड़ा गर्क हो रखा है। अब वो कह रहे हैं कि अब वो जो, अब क्या हुआ कि लोगों ने कह दिया कि साहब अगले साल के एंड तक, 2024 के एंड तक पाकिस्तान का जो against the dollar the rupee is going to be trading at 350, साढ़े तीन सौ। तो उनकी इकोनॉमी के, देखिए आईएमएफ क्या कह रहा है पाकिस्तान से कि ये जो आप कहते हैं ना कि बीच में आप यू नो कि बीच में आप वन टाइम इन्वेस्टमेंट ले आओगे, ठीक है ना, आपने कुछ कर दिया, स्मगलिंग बंद कर दी डॉलर्स की, और ये फौज ने डंडे मारो, ये सब, ये शॉर्ट टर्म मेजर्स हैं। आपके मैक्रो इंडिकेटर्स बिगड़े हुए हैं, आपका टैक्सेशन का बेस बिल्कुल खत्म है, कोई टैक्स देने को खुश नहीं है पाकिस्तान में ना, कोई टैक्स नहीं देता, वो बताएगा नहीं कितने पैसे हैं उसके पास, टैक्स तो बहुत बड़ी बात है, बात की बात है। आपका बिजनेस का एनवायरनमेंट पाकिस्तान में बेड़ा गर्क हो रखा है, बेड़ा गर्क हो रखा है बिजनेस एनवायरनमेंट का। तो यार जब बिजनेस एनवायरनमेंट का बेड़ा गर्क हो रखा है, जब कोई आपको इन्वेस्ट नहीं करना चाहता, तो लोग पाकिस्तान में क्यों नहीं लोग इन्वेस्ट करना चाहते? तो पाकिस्तानी यूट्यूबर हैं या पाकिस्तानी जो टेलीविजन पे एंकर्स हैं, वो अक्सर कहते हैं कि नहीं हमारा एजुकेशन सिस्टम खराब है या लोग हम पे ट्रस्ट नहीं करते। बात वो नहीं है। कोई भी आदमी इन्वेस्ट क्यों करता है? मैं सौ रुपये डालूंगा, मैं चाहता हूं दो सौ रुपये निकले। जब वो उसको पता है पैसे पाकिस्तान में, वो दो सौ रुपये तो बहुत दूर की बात है, सौ रुपये डूब जाएंगे, तो क्यों करेगा इन्वेस्ट? और चाइना पैसे कमाने के लिए पाकिस्तान से इन्वेस्ट नहीं कर रहा। पाकिस्तान में जो चाइना का इन्वेस्टमेंट है अरबों डॉलर का, उसका कमाई से कोई लेना देना नहीं है, उसका मामला स्ट्रेटेजिक है।
अच्छा।
तो हाँ, तो आप बताइए, मैं एक छोटी सी बात, इसी साल चाइना ने आ, और पाकिस्तान ने मिलकर दस साल सी पैक नहीं है, China Pakistan economic corridor, C PEC के दस साल की खुशी मनाई के साथ दस साल हो गए सी पैक के।
हम्म।
रोडें बनी है पाकिस्तान में, ऐसी बात नहीं है, बढ़िया रोडें बनी है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन कोई पाकिस्तानी, मैं चैलेंज करता हूं, कोई पाकिस्तानी ये बता दे कि साहब इतना हमारे रोजगार बढ़ गया पाकिस्तान में, हमारी करेंसी इतनी स्टेबलाइज हो गई, हमारे इतने लोग इस लेवल पे थे गरीबी पे, यहां पे पहुंच गए। कोई डेटा होता है ना, चाइना कहता है हमने पचास अरब डाल दिए, चालीस अरब डाल दिए पाकिस्तान में, पाकिस्तान कहता है हाँ इतने आए हैं पैसे, हमने ये कर दिया, सी पैक ये गेम चेंजर हो जाएगा, गेम। दस साल में कुछ इंप्रूवमेंट तो हुई होगी। अब आप बोलेंगे दस साल में के साथ दस साल में दस नई सड़कें बन गई जो बहुत शानदार है, ठीक है। मैंने अभी पहले क्या बोला था, सड़कों के साथ तरक्की जाती है, इन सड़कों के साथ तरक्की नहीं गई।
तरक्की जाती है। हम्म।
भारत में जो छत्तीसगढ़ में सड़क बनती है उसके साथ तरक्की जाती है, इनके साथ तरक्की नहीं गई। आप बताइए पाकिस्तान क्या एक्सपोर्ट करता है? सी पैक बन गया है तो चाइना को एक्सपोर्ट क्यों नहीं करते? भाई आप खुंजराब पास से आपने पूरा काराकोरम काट के आप नीचे ले आए, आप गिलगित बाल्टिस्तान जो कि भारत का एरिया है, आप भारत के एरिया से सब कुछ काट के ले आए, ग्वादर तक आपने बना दिया, वेरी गुड। पाकिस्तान को क्या फायदा हुआ ये तो बता दो एक बार। कुछ अच्छी सड़कें बन गई है नो डाउट, फायदा क्या हुआ?
और वहाँ पे जो लोग हैं उनको जो रेगुलर रोज़मर्रा की चीज़ें होती है, डे टू डे लाइफ की नीड जो होती है, वो पूरी नहीं हो पा रही है।
वो नहीं,
स्थिति तो ऐसी है, आटा दाल के लिए तरस रहे हैं बेचारे।
वो नहीं होगी कभी पूरी, वो कभी नहीं। देखिए मैं बता रहा हूं, पाकिस्तान एक गरीब मुल्क नहीं है, पाकिस्तान एक मिसमैनेज्ड मुल्क है।
और पाकिस्तान में सभी की नीयत खराब है, क्या गरीब और क्या अमीर। और गरीबों को जानबूझ के गरीब रखा जा रहा है और रखा गया है, और उनकी जो क़यादत है, उनकी जो लीडरशिप है पाकिस्तान की, उन्होंने जानबूझ के इनको गरीब रखा है, क्योंकि जितने गरीब रहेंगे उतने कंट्रोल में रहेंगे। ज़्यादा आदमी पढ़ लिख जाता है ना, फिर वो सवाल पूछता है, और पाकिस्तानियों को सवाल से बहुत डर लगता है। They are very scared of questions.
ये आपसे बेहतर कौन समझेगा, आप तो <laughs> रोज।
हाँ हाँ हाँ, तो यही उनके साथ चक्कर है पाकिस्तानियों को। तो ये उनके उनके हालात कभी नहीं सुधरने वाले, क्योंकि वो चाहते नहीं है सुधरना। They are happy in that condition. जो लोग हैं जो अनहैप्पी हैं वो अनहैप्पी हैं। और पाकिस्तान का कौन सा ऐसा बड़ा बंदा नहीं है जिसके पास डुअल सिटीजनशिप नहीं है, और जिसके पास दो दो पासपोर्ट नहीं है। अगर पाकिस्तान का पासपोर्ट है, उसके पास यूके का भी, उसके पास कनाडा का भी है। पाकिस्तान की जो टॉप क्रीम है वो तो बाहर रहती है, पाकिस्तान में थोड़ा ना रहते हैं ये लोग। ये अपने बच्चों, आज किसी पाकिस्तानी से पूछ लीजिए सड़क पर चलता हुआ, आप पाकिस्तान में रहना चाहते हैं, वो आपसे एक ही बात बोलेगा कि भाईजान जिस दिन मेरे पास पैसे आ गए ना, मेरा वीज़ा लगा हुआ, जिस दिन मेरे पैसे आ गए, जिस दिन मेरा वीज़ा आ गया, मैं यहाँ से फुर। हाँ, they don't, Pakistanis hate Pakistan. इनका पाकिस्तानी प्रेम कब निकलता है दिल में, पाकिस्तान के लिए मोहब्बत और इश्क कब निकलता है इनका दिल से? जब भारत के साथ क्रिकेट मैच होता है, या वाघा बॉर्डर में जब बीएसएफ वाले और पाकिस्तान रेंजर वाले ऊंची ऊंची टांगे उछाल के जब मार्च करते हैं ना, इनकी मोहिबुल वतनी जो होती है, देशभक्ति, इनकी पाकिस्तानियों की वहीं तक है। इससे ज़्यादा इनकी नहीं है, इससे ज़्यादा इनका दिमाग भी नहीं है, ये वहीं तक है। हम सबक सिखा देंगे, हम जिहाद कर देंगे, हम हिंदुओं को मार, इससे ज़्यादा पाकिस्तान में दिमाग नहीं है। अगर वतन से मोहब्बत करते हो तो इकोनॉमी पे काम करो, वर्क ऑन द इकोनॉमी, अपने मुल्क को अच्छा करो। नहीं, मुल्क को अच्छा जब करने वाली बात होती है सबके वीज़े लगे सब बाहर। बाहर जाना गलत बात नहीं है, लेकिन what is your loyalty to your country? तुमने अपने मुल्क के लिए क्या करा? पाकिस्तानी हो, पाकिस्तान के लिए क्या करा ये बता दो।
बिल्कुल सही।
जीरो।
और जब पाकिस्तान की भी बात करें तो अभी खालिस्तान के बारे में भी बात करनी चाहिए।
हम्म
खालिस्तान मॉडल हमने देखा कि बहुत प्रभावी हो गया, पन्नू के लगातार वीडियो सामने आ रहे हैं। अभी अमेरिका ने तो भारत को भी ब्लेम कर ही दिया एक तरह से देखें तो पन्नू वाले मामले में। अब पन्नू का नया स्टेटमेंट आया, पन्नू कह रहा है, टीवी इंटरव्यू दिया उसने, और वो कह रहा है कि अब अमेरिका ही इस पर अपना देखे कि क्या करना है।
प्रेम ऐसा है कि देखिए, कोई पन्नू वन्नू को मारना नहीं चाहता। पन्नू क्या करता है? पन्नू के हाथ में हथियार थोड़ना है, पन्नू के हाथ में तो कैमरा एक माइक है, उसको कौन मारेगा, क्यों मारेगा? पन्नू अपने आप को जिंदा शहीद बनाना चाहता है कि जिंदा भी रहूं और शहीद का दर्जा भी मिल जाए, है ना, लड्डू भी खा लूं और डायबिटीज भी ना बढ़े। तो पन्नू बीच वाला गेम खेल रहा है। और अमेरिका ये कह रहा है कि भारत ने मारने की, देखिए मैं आपको बात बताता हूं, भारत ने मारने की कोशिश करी, भारत ने कोई मारने की कोशिश नहीं करी। और पन्नू को मारना कितना मुश्किल है यार। पन्नू कौन सा प्रेसिडेंट है किसी देश का कि किसी बहुत किसी तगड़े देश का राष्ट्रपति है पन्नू? आप अमेरिका में किसी को भी पाँच दस हज़ार डॉलर दे दीजिए, जो सड़क पे जो क्राइम करते हैं उनको, वो ठोक देगा पन्नू को। पन्नू को मारना थोड़ा ना डिफिकल्ट है, पर हम मारना नहीं चाहते पन्नू को। क्यों मारेगा कोई पन्नू को? पन, पन्नू जैसे कुछ आप जैसे आप शादी में गए, आपने देखा कि शादी में कुछ लोग होते हैं ना शराब पी के बदतमीजी करते हैं, टिपिकल टाइप के, पन्नू उस टाइप का है। हाँ, आप दो चार थप्पड़ मार के उसको बाहर निकाल देते हैं शादी से, या बोल देते हैं कि इसके सर पे ठंडा पानी डालो। पन्नू उस टाइप का है। पन्नू ऐसा थोड़ा ना है कि पन्नू हाथ में ग्रेनेड लेके और रॉकेट लॉन्चर लेके कोई बड़े लंबे जिहाद पे निकला है। पन्नू ने आज तक मक्खी नहीं मारी होगी। Pannun is done, he is never held a weapon in his hand. वो मैं
लेकिन आपको लगता है कि अमेरिका का साथ है तभी तो वहाँ पे सरवाइव कर पा रहा है, और खालिस्तान मामले में अमेरिका कुछ ज़्यादा ही सॉफ्ट कॉर्नर दिखा रहा है हाल फिलहाल में।
कोई देखिए कोई नहीं नहीं, नहीं, अमेरिका सॉफ्ट कॉर्नर नहीं दिखा रहा। देखिए बात यह है कि पन्नू को यह पता है कि पन्नू की जो इंपॉर्टेंस है वो क्या है। अमेरिकन डीप स्टेट इस्तेमाल करता है, कोई भी कंट्री इस्तेमाल करती है। कल हमें मिल जाए कोई बंदा, भारत को मिल जाए जो अमेरिका की सरकार को रगेद रहा हो रोज पकड़ पकड़ के, ठीक है, उसको गालियां दे रहा हो, भारत भी उसको हजारों डॉलर दे के उसको बोलेगा कि तू हमारी साइड में आ जा, जब हम बोलेंगे तब भौंकना। पन्नू का क्या है, पन्नू को डॉलर मिलते हैं, पन्नू भौंकता है, जब डॉलर मिलते हैं पूंछ हिलाता है, कहानी खत्म। पन्नू एसेट है किसी का, हो सकता है सीआईए का हो, किसी का भी हो, पर मुझे नहीं लगता कि पन्नू को कोई मारना चाहता है, क्योंकि यार पन्नू सिर्फ बुरी अंग्रेजी में धमकियां देता है, ग्रामेटिकली इनकरेक्ट इंग्लिश। पन्नू कुछ कुछ करता है। I know Pannun is best ignored. Pannun को तो मैंने हैशटैग चलाया था उसके लिए, पन्नू के लिए, क्यूट लोमड़ी है, लोमड़ी जैसी शक्ल है पन्नू की, वो क्यूट सी लोमड़ी है Pannun. I don't think anybody wants. देखो यार, पन्नू को अगर निपटाना होता बहुत पहले निपट चुका होता, कोई मारना वारना थोड़ा ना चाहता है पन्नू को। ये सब ये तो फालतू में फर्जी वाला है, ये सब कुछ नहीं है इसमें।
तो अमेरिका के गोद में चला गया है, तब क्या लगता है कि अमेरिका इस पर क्या
नहीं, वो अमेरिकन सिटीजन है तो अमेरिका की गोद में जाएगा, वो तो ठीक है, इसका कुछ होने जाने वाला कुछ नहीं है। देखिए सुनिए, खालिस्तान के बारे में एक बात आपको समझनी पड़ेगी। खालिस्तान कुछ नहीं है, वो खाली स्थान है। और खालिस्तान की ये खूबसूरती है कि वो स्क्रीन सेवर है इलीगल इमिग्रेशन के लिए, ड्रग्स के लिए, कॉन्ट्रैक्ट किलिंग के लिए, हफ्ता वसूली के लिए। पर आपको कोई कहानी तो सुनानी पड़ेगी ना यार। आप आम लोग आपको बुरा कहेंगे अगर आप ये बोलेंगे कि मैं, अगर कोई इंसान कहता है कि भाई वो ड्रग्स में डील करता है, अगर वो कहता है कि नहीं मेरा ड्रग एम्पायर, कोई कहता है कि उसका चल रहा है, अगर कोई कहता है कि वो बंदा कॉन्ट्रैक्ट किलिंग कर रहा है, वो बच्चों को किडनैप करके पैसे लेता है, या वो दुकानदारों से हफ्ता वसूली करता है, तो ये तो बुरे काम हो गए। तो आपको ये बोलना पड़ेगा कि नहीं, हम भारत की ज्यादतियों के खिलाफ लड़ रहे हैं, हम खालिस्तान के लिए लड़ रहे हैं, हम आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं। आपको उसमें रोमांस डालना पड़ेगा। चाय, हाँ, आपको चाय में थोड़ा सा शक्कर डालेंगे तब लोगों को मजा आएगा, साथ में बिस्किट विस्किट आप सर्व करेंगे ना।
माहौल हाइप करना होगा।
ये basically Khalistan is nothing, it's a massive drug and immigration scam. ये इनके दो बड़े धंधे हैं, इमिग्रेशन, पंजाब से जो लड़के हैं मासूम बच्चे, उनको झूठ बोलना, उनसे पैसे ऐंठना, उनको विदेश में लाना, उनको फिर उनका फ़ायदा उठाना।
तो ये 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 मामला है खालिस्तान का, इससे ज़्यादा खालिस्तान कुछ नहीं है।
तो और अंतिम सवाल, ये भी पाकिस्तान से ही रिलेटेड है।
जी।
वर्ल्ड बैंक ने फिर से पाकिस्तान को एक बहुत बेहतरीन सलाह दी है कि हर बार हाथ फैलाने से पहले, मांगने से पहले अप, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पे ध्यान दे दो, अपने आप को बिल्ड करने की कोशिश करो, इन्वेस्टमेंट की जो डोमेस्टिक रिकंस्ट्रक्शन पे ध्यान देना चाहिए।
यार वो नहीं करेगा पाकिस्तान। वर्ल्ड बैंक ने तो सही सलाह दी, आईएमएफ भी कह गया कि मर गया आईएमएफ, इन लोगों ने कुछ नहीं करा, करेंगे कुछ नहीं यार। आईएमएफ क्या कह रहा है? आईएमएफ ये कह रहा है कि भाई तुम्हारी जो फौज की तनख्वाहें जरा उसके बारे में बताना। फौज ये कह रहे हैं कि नहीं, हमारी जो खुद मुख्तारी है, हमारी जो संप्रभुता है, उस पर नज़र है। अरे भिखारी की क्या संप्रभुता होती है यार? जो बेगर होता है उसकी क्या सॉवरेनिटी होती है, क्या खुद मुख्तारी होती है भिखारी की? इनको भीख भी चाहिए, इनको खुद मुख्तारी भी चाहिए, इनको संप्रभुता भी चाहिए। ऐसा थोड़ा ना होता है कि एक दान दक्षिणा भी मांग रहे हो फिर कह रहे हो कि हम सॉवरेन है, ऐसा नहीं होता।
अच्छी रिफॉर्म्स के लिए तैयार क्यों नहीं है?
क्योंकि पूरी इकोनॉमी में झोल है। पाकिस्तान अगर रिफॉर्म करेगा पाकिस्तान कोलैप्स कर जाएगा।
अच्छा।
किस जनरल ने कितना पैसा चोरी करा है? इनका एक चीफ जस्टिस था पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट का, साकिब निसार। साकिब निसार ने पूरे दुनिया भर के पाकिस्तानी जो ओवरसीज पाकिस्तानी थे, लोकल थे, सबको बोला कि दोस्तों मैं हूं साकिब निसार, तुम एक काम करो बढ़िया सा। बोला जनाब क्या करना है? सब लोग मुझे पैसे दो, पाकिस्तान में डैम बनाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान में बिजली की कमी है, डैम बनाएंगे। तो बोला ठीक है जनाब, डैम बना दो। जब बोला डैम बनाएंगे तो डैम बना के उसने डैम बनाने के चलते पता है क्या करा है? डैम बनाएंगे, डैम बनाएंगे की स्टोरी हो गई, डैम बनाएंगे, उसने पैसा इकट्ठा करा डैम बनाने का और अमेरिका भाग गया। आज तक कुछ नहीं बना वहां पे। ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। तो वहां पे भाई, वहां पे पूरा मामला ही झोल है, पूरा पूरा पाकिस्तान झोल है। Everybody is a thief there, everybody, मतलब कि, और चोरी बुरी नहीं मानी जाती पाकिस्तान में। जिसकी लाठी उसकी भैंस, जो गांव का चौधरी है वो चोरी करेगा, ऐसा पाकिस्तान कहता है। उनका आर्मी चीफ चोर है, उनके जनरल्स चोर है, उनका प्रधानमंत्री चोर है। चोरी के इल्जाम में तो सब जेल में है। नवाज शरीफ ने क्या करा? Corruption, Imran Khan corruption, Toshakhana case, ये सारे के सारे करप्शन में अंदर गए हैं।
और जो नहीं वो विदेश भाग जाते हैं।
भाई कोई किसी से पूछे कि तुम्हारे खर्चे कहां से चलते हैं, तो ये everybody, Pakistan is up for sale यार। ये देखो सेल का ठप्पा 50% डिस्काउंट पाकिस्तान का लगा हुआ है, जिसमें पैसे में जाके खरीद ले। शॉपिंग मॉल है Pakistan is a shopping mall. उस शॉपिंग मॉल में पा, पाकिस्तान अपनी गैरत, अपनी इज्जत सब बेचता है वहां पे पाकिस्तान। आपको बस कैश डॉलर फेंकना है, करेंसी डॉलर है भाई, और कोई ऐसा नहीं कि Pakistani Rupee फेंक दिया आपने, ना ना ना, करेंसी डॉलर है, यूएस डॉलर फेंको, नाचेंगे पाकिस्तानी।
बहुत बहुत शुक्रिया सर तमाम सवालों का जवाब देने के लिए।
Thank you, thank you, बहुत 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 धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ मेजर गौरव आर्या, और जिन्होंने हर सवाल के जवाब दिए। और कल फिर से हम लोग इसी तरह के टॉपिक्स को लेकर जो तमाम देश भर में चल रहे हों, जियो पॉलिटिक्स से रिलेटेड, स्ट्रेटेजिक अफेयर से रिलेटेड, फॉरेन अफेयर से रिलेटेड तमाम मुद्दों को लेकर आपके सामने आएंगे। हमारे सवाल होंगे, मेजर गौरव आर्या के जवाब होंगे। तो ऐसे तमाम शो के लिए बने रहिए हमारे साथ, और हमारे जो यूट्यूब चैनल को है उसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।
तो दोस्तों यहां पे प्रोग्राम खत्म होता है। बहुत बहुत धन्यवाद देखने के लिए। कैसा लगा आपको मेरी और प्रेम की बातचीत, कैसी लगी जरा कमेंट सेक्शन में लिखिए। और हां, एक और बात, क्या आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं? क्या आप सीडीएस की, एनडीए की तैयारी कर रहे हैं? क्या आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं? या फिर आपको सिंपली एक इंटरेस्ट है जियोपॉलिटिक्स, फॉरेन अफेयर्स और नेशनल सिक्योरिटी में? अगर है तो आप हमारे सच्चे सब्सक्राइबर हैं। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों, और शेयर करिए इस वीडियो को, जितना शेयर कर सकते हैं उतना शेयर करिए। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।
जी तो व्यूअर्स, वीडियो हमने देखा, वीडियो था मेजर गौरव आर्या का। बात कर रहे थे एक तो वो टनल की, टनल से जो रेस्क्यू किया गया, बहुत ही बड़ा ऑपरेशन किया गया। उसकी जो, जिस तरह से ये ऑपरेशन किया गया, मेजर साहब ने जिस तरह बनाया, सुनकर हैरानगी हो गई है कि हर जगह से कोशिश की गई, जहाँ से लोग मंगवाए जा सकते थे लोग मंगवाए, जहाँ से मशीनरी मंगवाई जा सकती थी मशीनरी मंगवाई, क्योंकि उन्होंने अपने लोगों को बेजारो मददगार नहीं छोड़ा और आखिर टाइम तक उन सबको रेस्क्यू किया।
मशीनरी कर दिया।
और इसके पीछे जितना भी टाइम लगा, जितना भी पैसा खर्च हुआ, जितना भी समय था, उन्होंने काम किया और जिंदा निकाला लोगों को वहाँ
टनल से
सत्रह दिन बाद। तो ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ है, बहुत बड़ी खबर है कि उनके जो हुनरमंद हाथ हैं वो बच गए और उन्होंने बचा लिया उनको। क्योंकि ये फिर देखिए वो भी बात हुई कि टनल क्यों ज़रूरी है, ये क्यों ज़रूरी है, ऐसे क्यों कर रहे हैं। तो ये जो तरक्की है, जो इंसानी तरक्की है, वो सड़क से ही गुजरती है। ये इन टनल से ही वहाँ के जो जहाँ पहाड़ी इलाके हैं, मैं आपको एक अपना वाक़या बताता हूँ। हम एक दफ़ा गए, अताबाद झील नई नई बनी थी और ये झील कोई कुदरती पहले से बनी हुई झील नहीं थी, ये एक ज़लज़ला आया और उस ज़लज़ले के टाइम पे वो एक बहुत बड़ी वहाँ पे झील बन गई। अब वहाँ पे जो टनल या सड़क थी वो सारी बर्बाद हो गई। अब वहाँ से गुजरने का रास्ता एक ही है, लोग अपनी गाड़ियों को भी कश्तियों पर लाद के वो अताबाद झील से लेकर आगे जाते हैं और फिर जो अगला सफ़र है हुंजा का, जो चाइना तक जो जाता है हमारा खुंजराब तक, वहाँ से गुजर।
चाइना बॉर्डर तक।
अब हमने गाड़ियाँ वो कश्ती पर रखी और कश्ती पर हम जा रहे हैं। एक सवा घंटा सफ़र था कश्ती का उस, और यकीन करें वो टाइम ऐसे ही था कि <laughs> बस अब गए गए अब गए, क्योंकि दो गाड़ियां थी कश्ती पे हमारी और हम बैठे हुए थे उस पर और जा रहे थे और सफ़र था कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता था।
अब गए, अब गए,
अब वहाँ पे एक टनल बन गई है और टनल एक बेहतरीन एक रास्ता, वहाँ से आसानी से लोग अपनी गाड़ियों पे गुजर जाते हैं। और ये फिर अब जब कोई भी जाता है तो किसी को ये परेशानी और ये नहीं होती। लेकिन कई सारी हम ऐसी वीडियोस देखते हैं कि जो बड़ी गाड़ियां हैं, ख़ास करके जो सामान ढोने वाले ट्रक वगैरह होते हैं, वो कश्तियों पर लादते हुए ही वो उस गहरे पानी में गिर गए और बहुत लोगों का वहाँ पे नुकसान हुआ।
गिर जाते गिर जाते।
नुकसान हुआ।
तो ये बहुत ज़रूरी है उस सब चीज़ के लिए। लेकिन फिर ऐसे वाक़यात भी हो जाते हैं कुछ ना कुछ, तो इन सब के बड़ी खबर यही है कि वो लोग ज़िंदा और सलामत बच गए।
बिल्कुल ऐसे ही है। ये देखें कि अब वो जब वो टनल बनाते होते हैं ना, जब वो सुरंग बना रहे होते हैं तो वो बहुत भारी मशीनरी से पहले तो करते हैं, जब आगे चले जाते हैं ना, यानी कि दूर थोड़ा सा आगे चले जाते हैं, तो तब वो जो होता है ना साइज को कह लो कि टनल का वो कम हो जाता है, तो फिर वो छोटी सुरंग होती है जिसके ज़रिए से वो यानी ड्रिल चला के तो आ, आगे एक दो आदमी जाते हैं, वहाँ से वो जो भी पत्थर उठाने होते हैं या कोयला बाहर निकालना होता है तो वो वहाँ से बाहर निकालते हैं, तो वो टनल यकदम वो टनल बंद हो गई। तो ये देखें कि सोलह सत्रह दिन उन्होंने अंदर निकाले और सबसे बड़ी बात ये कि उनको जिंदा और सही सलामत बाहर निकाला। और कहाँ कहाँ से देखो, अमेरिका से ड्रिल ड्रिल मशीनरियाँ अमेरिका से आई, पता नहीं कहाँ किस किस मुल्क से वो टीमें वहाँ पे आके वो उन्होंने जो हार्ड वर्क किया, लेकिन आखिरकार उन्होंने जो है उनको जिंदा और सही सलामत जो है वो बाहर निकाला वो कारकुनों को। और वो दूसरी बात, वो जो बात कर रहे थे वो पन्नू शन्नू की बा, बातें हो रही थी कि वो भाई ना उनके पास वो असला चला रहे हैं, ना ही वो भाई कुछ और चीज़ है, वो सिर्फ अपना माइंड चला रहे हैं और मैक चला रहे हैं। और वो वहाँ वहाँ पे बैठे एक दो शोशे छोड़ देते हैं और यहाँ पे जो है ये एहतजाज करना शुरू कर देते हैं भाई कनाडा में आके कि भाई खालिस्तान खालिस्तान।
बिल्कुल जी, देखिए कि <clears throat> जहाँ पे टेक्नोलॉजी फेल हो जाती है, देखिए टेक्नोलॉजी को इंसान ने बनाया है और इंसान वहाँ पे काम आता है।
हाँ। बनाया आता
और देखिए वहाँ पे बहुत सारे ममालिक की रेस्क्यू टीमें आई लेकिन वो कामयाब नहीं हो पाई, लेकिन फिर मुकामी लोगों ने ही अपने लोगों को रेस्क्यू किया।
नहीं। हम्म,
तो यही वजह है कि देखिए इस चीज़ में आपके हमें गौरव होता है, कि हमें फ़ख्र होता है कि हम एशियन लोग हैं और हम जो है लोगों की ज़िंदगी बचाने या कोई भी ऐसा काम करने से हिचकिचाते नहीं जहाँ पे जान का खतरा होता है। और ऐसे बहुत सारे वाक़यात हैं जिसमें हम कामयाब भी हो जाते हैं। जैसा कि हमारे यहाँ पे जो लिफ्ट वाला वाक़या हुआ था, तो वहाँ पे भी बहुत सारी रेस्क्यू टीमें जो हमारी आर्मी की टीमें थी वो फेल हो गई, मुकामी लोगों ने जाके फिर वहाँ पे उनको रेस्क्यू किया। तो यही वजह है कि भाई उन लोगों को सबसे ज़्यादा अप्रिशिएट करना चाहिए कि जिन लोगों ने अपनी जान को ख़तरे में डाल कर वहाँ पे जाके उन लोगों की हेल्प की और उनको उन लोगों को बाहर लेकर आए जिनकी वजह से वो टनल मुकम्मल होगी। और देखिए यही चीज़ें हैं कि जब भी ऐसी टनल्स खोदी जाती हैं, जब भी बड़े काम किए जाते हैं तो ऐसी मुश्किलात सामने आती हैं। तो इन मुश्किलात का जो फेस सामना करते हैं वो मुकामी लोग ही होते हैं, वो आम लोग ही होते हैं।
आती रहती हैं।
उनके पास ना इतना नॉलेज होता है और ना ही वो इतने पढ़े लिखे होते हैं, लेकिन उनके पास हिम्मत होती है और उस हिम्मत के ऊपर ही वो फिर तारीख बदल दिया करते हैं। तो आज भी देखिएगा कि इस टनल के अंदर उन लोगों को बचाने वाला जो होगा वो एक आम सा साधारण सा ही बंदा होगा कि वो टेक्नोलॉजी से भी ना वाकिफ होगा, लेकिन उसके अंदर वो एक इंसानी जज्बा था कि भाई मैंने बचाना है, आप छोड़िए इन चीज़ों को, आपकी मशीनरी फेल हो गई है, मुझे मौका दीजिए। और फिर देखिए उसने क्या शाहकार कर दिया, उसके ऊपर बैन भी है।
देखिए ऐसा हुआ है या नहीं हुआ, लेकिन ठीक है वो उन्होंने किया और कर दिखाया।
बिल्कुल जी ऐसा ही, आप देखिए ऐसा ही हुआ है।
दूसरी बात पाकिस्तान इकॉनमी की की गई और पाकिस्तान इकॉनमी बहुत दुनिया के सबसे ग्रोइंग।
जादुई
ये देखिए ये होता गया है कि जब उस चीज़ को आप ले जाएंगे बिल्कुल ज़ीरो पे, ज़ीरो से आप जब वो थोड़ा सा उसको बेहतरी की तरफ ले जाएंगे तो लगता है ऐसे ही है कि बड़ी तेज़ी से हर चीज़ें हो रही है, लेकिन इकॉनमी है ही नहीं।
जादू की छड़ी है, बहुत तेजी से।
हकीकी बात है मेजर साहब की, क्या आप बना रहे हो, क्या ऑटो मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, क्या टेक्सटाइल सेक्टर में आपने बहुत बड़ी तोप चीज़ कर दी है, किस चीज़ में आप काम कर रहे हो, एग्रीकल्चर सेक्टर में आपने दुनिया को बहुत कुछ दे दिया है, तो जवाब है ज़ीरो बटा ज़ीरो। तो फिर जब है ही कुछ नहीं तो काहे की इकॉनमी। हमारे यहाँ पे अक्सर इंडियन दोस्त हैं, उनसे बातें होती हैं तो वो कहते हैं कि यार मैच पे इतनी बातें करते हो, अपनी इकॉनमी पे तवज्जो दे लो। तो मैंने कहा इकॉनमी होएगी तो उस पर तवज्जो देंगे ना, इकॉनमी तो है ही नहीं।
एक चीज है ही तो उसमें तवज्जो क्या दे।
तो अगर आप बात करेंगे यार कॉल आई है तो बिजी हूँ अभी बात नहीं हो सकती, तो कहते हैं यार इकॉनमी तुम लोगों की है नहीं, बिजी तुम सारा दिन रहते हो। तो मैंने कहा मैं बिजी हूँ, बाकी सारी दुनिया वेली फिर रही है। <laughs> ये समझ ले, इस तरह से होता है। तो वाकई में पाकिस्तान की इकॉनमी का बेड़ा गर्क है।
टाइम है नहीं, बिल्कुल
कोई कोई हमारी इकॉनमी नहीं है। हमारे टेक्सटाइल सेक्टर एक एक टाइम था जब हम जो एक्सपोर्ट रिलेटेड आइटम थे उनके वहाँ पे काम करते थे, हमारी एक्सपोर्ट बहुत बेहतर थी एक टाइम पे, हमारे हिसाब से, दुनिया के हिसाब से नहीं, हमारे हिसाब से बहुत था। रात दिन काम चल रहा था, यानी कि आप डबल अगर शिफ्ट्स में काम हो रहा है तो समझ लें कि बहुत बेहतर है। अभी वो सब के सब मिलें फैक्ट्रियां वो बंद पड़ी हुई हैं, चंद एक यूनिट्स चल रहे हैं और वो भी पता नहीं किसे ले दे के किसी के साथ कोऑर्डिनेशन करके ऑर्डर्स ले रहे हैं और अपना काम चला रहे हैं। तो बहुत ही बेड़ा गर्क है, एक्सपोर्ट बिल्कुल तबाह है हमारी। और दूसरा जो लोकल यहाँ मैन्युफैक्चरिंग है वो किसी में इतनी सिकत होगी तो वो चीज़ें खरीदेगा, वो भी इस लिहाज से उसका बेड़ा गर्क है। तो इकॉनमी वाइज हम बिल्कुल फ्लॉप शो है, फ्लॉप फ्लॉप। और बातें क्योंकि जिस तरह से कहा कि पाकिस्तान की जो क्रीम है वो तो सारी बाहर रहती है, बाहर बैठती है, उनको तो लेना देना ही कोई नहीं है इस मुल्क से, तो फिर यहाँ कैसे कोई बेहतरी आ सकती है?
बाहर।
ये सबसे बड़ी चीज़ है कि यहाँ बेहतरी आ ही नहीं सकती। बस यहाँ रहने वाले वही रहेगा जिसका हाथ नहीं बढ़ता, जिसके पास पैसा नहीं है, या जो वो निकल नहीं सकता यहाँ से, या उसको पता है कि मैं जाके करूँगा क्या, मैं चलो यहाँ पे अगर गुजारा हो रहा है तो गुजारा करूँ।
बिल्कुल, हम पैसा
अभी हमारे साथ एक लड़का काम करता था या पहले, तो वो छोड़ के उसने तीन चार जॉब्स बदली लेकिन नहीं चल सका। फिर उसने क्या किया, थोड़ा सा बैकग्राउंड अच्छा था, पैसा खर्च करके वो ले पूरी फैमिली को लेके इंग्लैंड निकल गया और एक करोड़ के लगभग उसने पैसे खर्च किए। अभी ये नहीं पता कि वहाँ पे करना क्या है, ये वो सब कुछ जाके तय करना है, लेकिन वो निकल गया यहाँ, वो जैसे कहते हैं कि जिंदा भाग यहाँ से, वो उसने वो बिल्कुल सही साबित कर दिया और अपनी फैमिली को लेके यहाँ से निकल गया। तो ये सारी चीज़ें साथ साथ चलती रहती हैं और यही है कि पाकिस्तान, और अगर पाकिस्तानी कोई इकॉनमी में बात कर रहा है तो समझो बांडी मार रहा है।
बिल्कुल।
आज की वीडियो के लिए इतना है। अच्छा लगे लाइक करिए, चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।
अल्लाह।